Today we are going to start new chapter, chapter 10. Water flows from upside towards downside. Water हमेशा अपसाइड से डाउनसाइड की तरफ ही फ्लो करता है। स्टूडेंट्स, मैंने इससे पहले के सारे चैप्टर इस चैनल पे अपलोड कर दिए हैं, आप प्लेलिस्ट EVS की जाके चेक कर सकते हो, उसमें सारे सॉल्यूशन सहित मैंने चैप्टर डाल दिए हैं, आप जरूर चेक करना, उन वीडियो को जरूर देखना। आज नए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। Children, you know that during rainy season, water flowing from a waterfall or a river get collected into pond. Children, you तुम जानते हो during rainy season, बरसात के दिनों में water flowing from a waterfall or river get collected into pond. Water होता है वो वाटरफॉल से गिरता है और रिवर में होता हुआ पॉन्ड्स में चला जाता है। It means that water flows downward. इसका मतलब ऊपर से जब ये जब वाटर गिरता है वाटरफॉल के द्वारा, तो इसका मीन्स ये हुआ कि वाटर है वो डाउनवर्ड फ्लो करता है। We use flowing and pond water everywhere in our daily life. हम फ्लोइंग वाटर का डेली लाइफ में कई जगह यूज करते हैं। At which place have you seen water flowing? आप कहाँ पे वाटर को फ्लो करते हुए देखते हो? We have seen the flowing water in canals, springs, springs, drains, rivers. Upon water flow कहाँ देखते हैं? कैनाल में देखते हैं, स्प्रिंग में देखते हैं, ड्रेन में देखते हैं। At which place around you have you seen flowing water being used? आप अपने चारों तरफ कहाँ पे देखते हो कि बहता हुआ पानी उसका यूज किया जाता है, किस यूज के लिए बहते हुए पानी का यूज करते हैं? Flowing water is being used in generating hydro electricity and provide facility of irrigation. Flowing water है वो किस लिए यूज करते हैं? हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी के लिए, और वो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी उससे बिजली बनती है और उससे फिर अपन इरिगेट करते हैं या फिर दूसरे रूप में अपन फ्लोइंग वाटर का इरिगेशन में भी यूज करते हैं। तो एक तो बिजली बनाने में और इरिगेशन में इसका यूज करते हैं। Water in fields, if it rains enough there is no shortage of water. अगर रेन अच्छी होती है तो वाटर की शॉर्टेज नहीं होती है, खेतों में कमी नहीं होती है एग्रीकल्चर के लिए। खेतों में एग्रीकल्चर जो खेती करते हैं उसके लिए पानी की कमी नहीं होती है। कब नहीं होती है? जब रेन अच्छी हो। But if doesn't rain और it's rain less, लेकिन अगर रेन नहीं हो और रेन कम हो, then the crop need extra water, तब क्रॉप को एक्स्ट्रा पानी की जरूरत पड़ती है। This is called irrigation. जब अपन एक्स्ट्रा पानी उस क्रॉप को देते हैं उसे ही अपन क्या बोलते हैं? इरिगेशन बोलते हैं। Think and tell.
What are the source of water from irrigation? Water irrigation के क्या क्या सोर्स हैं? कैनाल है, रिवर है, पॉन्ड है, वाटर ऑफ रेनफॉल है। ये इरिगेशन के सिस्टम है, इनसे द्वारा अपन सिंचाई करते हैं। If the distribution of water is not equal in the whole field, what would be its effect on crop? अगर पूरे खेत के अंदर पानी हर जगह इक्वल अमाउंट में नहीं जाएगा तो क्या उसका इफेक्ट होगा? एक्सेसिव वाटर डिस्ट्रॉय क्रॉप, अगर कहीं पे ज़्यादा पानी चला गया तो उससे क्रॉप डिस्ट्रॉय हो जाएगी। And scarcity of water creates drought, और कम पानी है वहाँ पे सूखा हो जाएगा, फसल सूख जाएगी। What should we do so that the water reaches the whole field? आप पूरे खेत को पानी पहुंचाने के लिए क्या कर सकते हो? For this we can supply water by fountain process. इसके लिए अपन फाउंटेन प्रोसेस मतलब अपन रास्ता बना के, जो पक्का रास्ता होता है उस प्रकार से बना के खेतों को पानी पहुंचा सकते हैं फाउंटेन सिस्टम के द्वारा। यह देखो स्प्रिंकलर है, यह वाटर सिस्टम है और ये ट्यूबवेल सिस्टम से पानी की सप्लाई हो रही है खेतों में। Next, find out and write down. See the picture and write that how is water reaching the field. ऊपर पिक्चर को देख के बताइए खेतों में पानी कैसे पहुंचाया जाता है। खेतों में पानी ट्यूबवेल के द्वारा विथ पाइपलाइन एंड मोटर के द्वारा, जो ट्यूबवेल होती है उसे पाइपलाइन जोड़ी जाती है और फिर मोटर के द्वारा खेतों में पानी पहुंचाया जा जाता है। In which method of irrigation animal labour is used? किस मेथड के अंदर एनिमल लेबर यूज करते हैं? इन रहट इरिगेशन। रहट इरिगेशन स्टूडेंट अभी आगे पढ़ेंगे जो आएगा अभी अपने। In which method of irrigation electricity is used? Motor and pump set. किस इरिगेशन में इलेक्ट्रिसिटी यूज होती है? जो मोटर से चलाते हैं अपन और पंप सेट यूज करते हैं वहां पे अपन इलेक्ट्रिसिटी का यूज करते हैं। Which source of irrigation are being used in the field around you? अपने चारों तरफ इरिगेशन का क्या सिस्टम यूज करते हैं? स्प्रिंकलर सिस्टम यूज करते हैं। Also tell which method have been used to obtain underground water in the picture above. बताइए ऊपर जो मेथड दिया हुआ है ऑब्टेन अंडरग्राउंड वाटर, अपन अंडरग्राउंड वाटर किस प्रकार बाहर लाते हैं पिक्चर में बता के बताइए, ट्यूबवेल के द्वारा एंड मोटर के द्वारा। In the above picture how is the nature of water is flowing from upside towards downside being used. आप ऊपर की पिक्चरों में देखिए कौन सी पिक्चर में आपको लगता है कि पानी नीचे से ऊपर की तरफ है, upside towards downside, downside से ऊपर की तरफ आ रहा है ट्यूबवेल के अंदर। देखो पानी हमेशा अपसाइड से डाउन साइड की तरफ होता है, लेकिन जब बाहर आके पानी गिरता है तो ट्यूबवेल के अंदर ये सा सिस्टम देख सकते हो। We know that the level of underground water and बावड़ीज are also deep. आप जानते हो कि अंडरग्राउंड पानी है और बावड़ीज है उनका लेवल बहुत गहरा होता है। We use special equipment to get water from them. Upon special equipment संसाधन यूज करते हैं उस पानी को बाहर लाने के लिए। So that we can take this water to irrigate our field. उस पानी को बाहर लाने के लिए कई तरह के सिस्टम यूज करते हैं और फिर खेती खेतों में उस पानी को यूज करते हैं।
आगे देखिए, need of water sometime less sometime more. हमें पानी की कभी कम जरूरत होती है, कभी ज़्यादा जरूरत होती है। Every crop need different quantity of water. हर एक क्रॉप को डिफरेंट क्वांटिटी में पानी चाहिए। If a farmer know this best use of water can be made. इसलिए फार्मर को पता होता है कि कौन सी क्रॉप को कितना पानी देना है। Some crop need more water while some need less water. कुछ क्रॉप को ज़्यादा पानी चाहिए और कुछ को कम पानी चाहिए। Thus wastage of water can be avoided. इसलिए इससे अपन को पानी वेस्टेज से बचना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए। जैसे crop of rice, sugar cane, paddy need more water. Rice, sugar cane और पेडी जो क्रॉप है गन्ने की, चावल की, पेडी की, इसको ज़्यादा पानी चाहिए। वहीं pea, gram, onion, cucumber need less water. इनको पी मटर, ग्राम चना, ओनियन प्याज, कुकुम्बर ककड़ी, इन सबको कम पानी चाहिए। तो राइस, शुगर केन, पेडी को ज़्यादा पानी चाहिए ग्रोथ करने के लिए, पी, ग्राम, ओनियन, कुकुम्बर को कम पानी चाहिए। Which crop need the field to be completely filled with water. ऐसी कौन सी क्रॉप है जिसको ज़्यादा पानी चाहिए या क्रॉप में, फील्ड में बहुत ज़्यादा पानी होना चाहिए? तो इसके लिए आपको देखो राइस है, शुगर केन है, पेडी है, इसको ज़्यादा पानी चाहिए। Which crop can be grow even by using minimum water. कम पानी में कौन सी क्रॉप ग्रो करती है? तो पी, ग्राम, ओनियन, कुकुम्बर ये कम पानी में ग्रो करती है। वर्किंग ऑफ ए रहट। अब देखो रहट सिस्टम क्या होता है। Rahat is a wheel like structure which is used at a well और बावड़ी। रहट एक व्हील लाइक, व्हील मतलब टायर जैसी स्ट्रक्चर होती है जो वेल और बावड़ी में यूज की जाती है। Several water containers are attach to it. ये जो रहट होता है इस पर बहुत सारे वाटर कंटेनर अटैच किए जाते हैं। When they are dipped into water, जब ये पानी में डूबते हैं, दे गेट फिल्ड, तो ये पानी से भर जाते हैं, फिल हो जाते हैं। आउटसाइड, दूसरी साइड में जब ये बाहर आते हैं, when these container come downward, जब ये डाउन की तरफ जाते हैं, थ्रू ए मूविंग व्हील, घूमते हुए व्हील पर water flow on the wall of the well, तो वाटर है वो ऊपर से जब नीचे की तरफ वापस जाते हैं ये बकेट, तो वापस ये पानी खाली हो जाता है और वो खाली होता है तो किसी अपन फील्ड के अंदर इसका यूज करते हैं। From there water reaches to the field through drains. अपन खेतों में ड्रेन्स के द्वारा नाले वगैरह बना के उसको पानी खेतों में पहुंचाते हैं। Bull is use to run it. Bulls इसको चलाने के लिए यूज करते हैं, बैल का इसको चलाने के लिए यूज करते हैं। अभी नीचे डायग्राम आएगा आपने।
If in the middle of it, इसके बीच के अंदर sugar cane machine is attached. जब ये घूमता है तो बीच में शुगर केन जो गन्ने का जूस निकालने की मशीन होती है उसको अटैच कर देते हैं। Sugar cane juice is obtained and if mustard is used, अगर अगर मस्टर्ड ऑयल निकालना हो तो वो भी यूज कर देते हैं। We can get oil, तो उससे अपन ऑयल भी निकाल सकते हैं। This is called killing two birds with one stone, मतलब इसी को बोलते हैं क्या कि एक स्टोन की सहायता से एक स्टोन से दो बर्ड्स को किल करना, मारना। देखो डायग्राम दिखाता हूँ, देखो ये बेल है, इसमें अगर आपको क्लियर नहीं दिख रहा तो बुक में देख लेना या नेट पे आप सर्च कर सकते हो, रहट सिस्टम आपको अच्छे से डायग्राम दिखाई दे जाएगा। ये रेड सिस्टम है, जब ये घूमता है तो ये पानी इसके अंदर फिल हो जाता है, फिर आता है तो ये बाल्टियाँ वापस खाली हो जाती है और खेतों में पानी पहुंचाते हैं। और इसके साथ ही एक शुगर केन मान लो घूमते हैं तो एक साथ में पानी तो निकल ही रहा है, साथ में एक मशीन और ऐड कर सकते हैं तो शुगर केन मशीन ऐड कर सकते हैं। अगर शुगर केन मशीन नहीं ऐड करनी तो मस्टर्ड निकाल, मस्टर्ड से ऑयल निकालने की सरसों से जो तेल निकलता है वो मशीन ऐड कर सकते हैं। तो दोनों काम एक साथ हो जाएंगे, इसलिए बोला है कि एक मशीन से दो काम करने, तो इसको बोलते हैं किलिंग टू बर्ड्स, दो पक्षियों को किल करना एवं एक स्टोन से, एक ही पत्थर से। Due to increasing use of electric motor, electric motor का यूज बढ़ने से bull are use less nowadays, bulls का यूज आजकल कम हो गया है। At present some people are doing small experiment on electricity production by running dynamos using bulls more reach the requirement of the. आजकल लोग इसका बहुत कम यूज करते हैं, आजकल इलेक्ट्रिसिटी आने से लोग डायनेमो मशीन का यूज करने लगे हैं बुल्स की जगह। अगर स्टूडेंट आपको ये रहट सिस्टम का अगर वीडियो देखना हो तो मैंने मेरे चैनल पे ये चैप्टर पहले भी डाल रखा है। EVS की प्लेलिस्ट में जाओगे तो ये चैप्टर पहले जो डाला हुआ है उसको खोलना, उसमें वीडियो एड किया हुआ है मेरा रहट का कैसे वर्क करता है, उस वीडियो को जाके आप देख सकते हो। आप EVS की PJ education point पे EVS की लिस्ट खोलना, प्लेलिस्ट खोलना, उसके अंदर यही चैप्टर खोलना, उसमें आप देखोगे तो उसमें ये आपको वीडियो मिल जाएगा। नेक्स्ट है water flow downward, how can you use this features of water. Water downward की तरफ बहता तो इस फीचर्स कैसे यूज करते हो। The water flow downward direction, this water is used for drinking purpose, generating hydro electricity and increase the facility of irrigation. Upon hydro electricity बना सकते हैं, इरिगेशन खेतों में सिंचाई कर सकते हैं इसकी सहायता से। What is the way of getting water from well, well से पानी कैसे मिलता है। With the help of ropes, रस्सी के द्वारा एंड बकेट से the water is taken out from the well. Nowadays rahat and motor pumps are used. If the water level of the well goes down, how can we get water using rahat? If the water level in the well goes down, the level of water should be made equal to the rahat level. तो रहट का लेवल के अनुसार, वाटर का लेवल के अनुसार अपन को रहट का लेवल भी बनाना पड़ेगा। What are the meaning of irrigation? The different method of irrigation are tubewell, motor set, pump set, rahat well, canal, etc.
ये देखो क्वेश्चन डायग्राम देखिए, कुछ क्वेश्चन बनाने हैं। Look at the picture of rahat given below and write three questions of obtain more information about. ये रहट का डायग्राम है, इसको देख के आप क्वेश्चन बनाने हैं। What is rahat and where it is attached. Rahat क्या होता है और कहाँ पे अटैच किया जाता है। What is use to run it, इसको रन कैसे किया जाता है। In what work is the rahat used, रहट से अपन क्या वर्क करते हैं। ये स्प्रिंकलर सिस्टम है। Look at the picture on of a sprinkler given below and write three questions on get more information about it. ये स्प्रिंकलर सिस्टम है। What is sprinkler and where it is attached, sprinkler क्या होता है और कैसे कहाँ अटैच किया जाता है। What is use to run it, इसको चलाने के लिए कैसे यूज किया जाता है। In what work sprinkler used, sprinkler के लिए क्या को कैसे वर्क करता है, कैसे यूज करते हैं। Look at the picture give below and mention the step involve in the rahat irrigation system. देखो रहट इरिगेशन सिस्टम के क्या स्टेप होते हैं। A rahat is a wheel like structure, many vessels of a water are attached it, इसमें कई वेसल्स ऐड करते हैं। Oxen are use to operate the rahat, oxen को अपन बेल्स को यूज करते हैं ऑपरेट करने के लिए। Water flow through the drains and reach its farms and help the irrigation, फिर ये ड्रेन्स के द्वारा पानी बहता हुआ खेतों में पहुंचता है। Name any three crop which require less water, देखो पी, ग्राम, ओनियन, जिसको जो कम पानी में ग्रो करती है। तो स्टूडेंट ये चैप्टर कंप्लीट होता है। स्टूडेंट चैप्टर वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत थैंक्स, आपका धन्यवाद। स्टूडेंट अगर वीडियो पूरा देखा है तो उसको लाइक भी कर देना, वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करने लगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।